हेलो दोस्तों, आज हम चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्नों को आसानी से सरल करने की ट्रिक सीखते हैं। जैसे कि हमारे पास इस टाइप का अगर कोई प्रश्न आता है, जैसे कि कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्ष में अपने का तीन गुना हो जाता है, वह कितने वर्षों में नौ गुना हो जाएगा। हम इस प्रश्न को आसानी से कैसे सरल कर पाते हैं देखते हैं। जैसे तीन वर्ष में अपने का कितना गुना हो रहा है, तीन वर्ष में अपने का कितने गुना हो रहा है, तीन गुना हो रहा है। कितने गुना, तीन गुना। तो उसने यह प्रश्न में कहा कि कितने वर्षों में नौ गुना होगा, कितने वर्षों में कितने गुना होगा, नौ गुना होगा। ये नौ कब आएगा हमारा, जब हम इस तीन की घात दो कर देंगे, अर्थात तीन का वर्ग कर देंगे। तो यहाँ जो ये वर्ग इसकी जो घात करते हैं, जो इसकी कुल में आता है, तो उस घात की हम मल्टीप्लाई अगर ऊपर वाले से कर दें तो इसकी मल्टीप्लाई से जो आंसर आता है, जैसे यहाँ दो तिया छः, तो उसने पूछा था कितने वर्षों में नौ गुना होगा, तो वो छः वर्षों में कितना हो जाएगा, नौ गुना हो जाएगा। इस तरह से हमारे पास इसका दूसरा प्रश्न है कि कोई धन चार वर्ष में दो गुना हो जाता है, कितने वर्षों में, चार वर्ष में कितने गुना हो रहा है, दो गुना हो रहा है, किससे, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से। तो वह धन कितने वर्षों में सोलह गुना होगा। यहाँ उसने कहा है कि कितने गुना, सोलह गुना। तो सोलह, दो से सोलह कब आएगा, हम जब दो की घात कितनी कर देंगे, फोर, दो की घात फोर करने के बाद आएगा हमारा सोलह। तो इस फोर की मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, ऊपर वाले फोर से। तो यहाँ फोर की मल्टीप्लाई फोर से करके कितना आ जाएगा, सोलह वर्ष। तो वे सोलह वर्षों में कितना होगा, सोलह गुना होगा। इसी तरह से हम तीसरा प्रश्न देखते हैं कि कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज पर पांच वर्ष में दो गुना हो जाता है, कितने वर्षों में, पांच वर्ष में कितने गुना हो रहा है, वो दो गुना हो रहा है, कितने गुना, दो गुना हो जाता है। तो वह कितने वर्षों में आठ गुना होगा, कितने वर्षों में वह आठ गुना होगा। तो अब बताइए कितने वर्षों में होगा। ये दो की घात हम कितने करें जिससे कि आठ आए, तो दो की घात हमें कितनी करनी पड़ेगी, तीन करनी पड़ेगी। तो इस तीन की मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, ऊपर वाले फाइव से करेंगे। और जब पाँच दिया कितना होता है, पंद्रह वर्ष। तो पंद्रह वर्षों में वो कितना हो जाएगा, आठ गुना हो जाएगा। इस तरह के प्रश्न को हम इस तरह से आसानी से सोल्व कर पाते हैं और बहुत ही कम समय में।